हेलो बच्चो नमस्कार कैसे हैं आप सब लोग हुमेदा सांदार जिन्दबाद जबर जस्त होंगे योपे पुलिस का कुछ मुख्य बातें बतानी है मुझे प्रिक्षा से संबंदित और कुछ भी जरूरी चीजी आएगी तो मैं भी चाहता हूँ कि वो बच्चो की जीके की तो आप उस क्लास को लेकर के इस क्लास को देख लीजिए कि इसको तो कभी भी देख लीजिए कोई नुक्सान नहीं है अच्छा अभी मैं बात करूंगा तो मैं पूरी OMR सीट जैसे मैंने कल आपको बोला था कि मैं OMR सीट बिलकुल वैसी ही बनवा लूँगा और OM का जिक्र आ गया और OMR भरने के तरीके भी बता दिये गये यह बहुत अच्छी बात है मैं यह नहीं कह रहा कि मेरी वीडियो देखकर ही उन्होंने वह भेज दी है नहीं पर मैं इतना जरूर कह रहा हूं कि हमने वीडियो बनाया और वह भी सामको साथ में आ गए तो यह बह मोर पर क्लिक करेंगे ना जब वीडियो देखते हैं तो चोटी स्क्रीन पर तो मोर आएगा लिखा वहां पर वट्सप चैनल का लिंक लगा हुआ है ठीक है नॉर्मलाजेशन के बारे में थोड़ी शी बाते करेंगे पहले तो इस बात पर चर्चा कर लेते हैं बच्चों कि एक्जाम से ही सेलेक्शन होगा किसी और चीजों से नहीं अगर किसी वज़े से आप कोई स्टेज किसी ने क्रॉस कराब ही दी तो आप अंत्तय पकड़े ही जाओगे ठीक है तो जीवन ही खराब होना है तो ऐसे वैसे चक्रों में मत पढ़िये चाहे सेलेक्शन मिले या ना मिले ठीक है चलो अब मैं बात कर लेता हूँ इस बात की कि भाई आ पिछेतर जन्पदों में सेंटर्स हैं और दस से बारा और तीन से पांच दो सिफ्टों में एक्जाम होगा सब को मालूमत दो घंटे की परिक्षा है और बच्चे इसमें जो ना पांच मिनट एक्स्ट्रा दिये जाएंगे इस बात के लिए कि बीच-बीच में आपको वो लोग आएंगे कि यह आपकी प्रेजेंटेशन है इस पर साइन कर दीजे बीच-बीच पेपर के बीच में परिशान करते हैं वो लोग कक्षिन रिक्षक आपका ध्यान भंग करेगा ही करेगा वो आपके दो भी आपको गंटी बजा के बताया जाएगा तोटल पांच गंटियां बजनी है जो इंडिकेटर रहेंगी इतनी देर हो चुकी है तो यह पेपर छोड़ा जाएगा वह बारे पांच पर छुड़वाया जाएगा यह मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूं इवाच्छे यह पर पिछला नोटिफिकेशन उठाएं तो वहां पर यह साफ साफ लिखा है कि संख्यात्मक्मानसिक योगता इतने की इस बार भी लिखा हुआ है साही कि सामन्ने ग्यान और जो आपका 75 पिछित्तर यह सब चीजे सामन्ने ग्यान और उसको साथ मिली मिला देता है इसको हिं दिको कि दोनों पिछित्तर के और इन दोनों को मिला के पिछित्तर का तो एक कोई 37 कोई 38 इस तरह से लिखा हुआ भी है लेकिन यहां डेड़ सो लिख करके तो यह थोड़ा सा उसने ना दिमाग में हल्चल पैदा कर दिया कि यह डीड़ सो परेसन लिखें हैं तो यह क्या दिक्कत है यह ऐसे कैसे तो यह ऐसा तो नहीं है कि हिंदी ऐसा रहा हो कि पचास की आ जाए तो बच्चों में यह संका पैदा हो रही है इस चीज को देखते हुए कि कल ही आया है साइट पे इसमें एक सबसे बड़ी गलती तो क्योंकि आनन फारान में सब चीज़ा निकाली ज सब्सक्राइब करेंगे इनका ठीक नहीं है ना पेपर में जैसा बताया जाता है वैसा नहीं है और वो हो भी क्यों नहीं क्योंकि जो इसके स्लेवस में जो मैट्स के स्लेवस में रिजनिंग के चैप्टर ही दे रखें क्या और ख्या पार्ट कर रखें मैट्स के स्लेवस को तो कोई बचा यह सोचे कि मैट्स के 37 भी आ सकते हैं क्या नहीं आ सकते क्योंकि मैट्स में का औ पार्ट के लिए तो मैट्स के तब भी तो 19 ही बनते हैं, कि मैट्स तो यह फी पार्ट में उसमें से, और एक पार्ट में तो reasoning है, और reasoning अपने पार्ट में तो है ही, 37 question की 37 plus 19 तो 56 question वैसे भी बन जाते हैं ठीक है इस वजे से तो आप इस चीज की चिंता बिलकुल ना करें कि maths बहुत ज़्यादा आ जाएगा तो कि चंता है इसलिए मैं ये बाते कर रहा हूं वरना नहीं करता और सारी बाते logical हैं अब देखिए ये कल उन्होंने दिया कि बाईया 0.5 की रिनात्मकता होगी तो बाईया 2 का 1 बटे 4 अगर करोगे तो 0.5 या आता है 0.25 तो तब होता है जिए प्रेशन एक नंबर का होता है तो 0.5 वही एक बटे 4 की नेगेटिव मार की है और वह OMR मैं आपको WhatsApp चैनल पर भेज रहा हूँ तो गोलों को मिटाने या दुबारा भरने का प्रेश ना करें क्योंकि गोला भरा जाएगा पहन से और उनको अगर आपने दुबारा भरा या मिटाया तो वह आपका गलत माना जाएगा वह प्रेशन ऐसा भी नहीं कि उसको वह यह छोड़ देंगे कि अनटेम्ट दिखा दें तो नेगेटिव से तो बज़ जाओगे वह अटेम्ट भी दिखाएगा और नेगेटिव भी लेके जाएगा तो वह प्रेशन आपका फिर धाई नंबर लेके जाएगा यह answer किया है और बच्चा लोग क्या करते हैं कि यह चार option है तो इन मेंसे एक भर दिया पाद में आया यह नहीं था यह था तो फिर वो इसको इतना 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 इससे काटके इससे पार कर देगा उसमें से पार करके कि अब तो यह ही है यह तो option ही नहीं बचा मसला छेद और छेद करके तो ऐसा भी कर सकता आपको zero marking में ले जाए ठीक है तो ऐसा मत करना प्लीज चलो अब एक दूसरी बात जो यहां ध्यान देने वाली बात है वो यह भी है कि प्रेशन पत्र में सामान्य हिंदी के व इंगलिस में थोड़ी लिखेंगे अब एक बात और कि अगर दो बच्चे यह बात बहुत important है जो मैं इसको बताने जा रहा हूं प्रेशन पत्र में अगर सामान्य हिंदी में गलत है इंगलिस में सही है प्रेशन आपको अगर इस स्थिति में हो आप और आप यह साबित कर तो कि यह प्रेशन ही गलत है तो फिर आप उस प्रेशन को उिंगलिस में जरूर पढ़ लेना आपके उसे Ahora इंग्लिस तो हम आती है नहीं पर थोड़ी बहुत भी अगर आती हो यह समय बच रहू आपके पास तो इंग्लिस का वर्जन मानने होगा उसका उसका हिंदी का वर अभी उत्तर विकल्पों में ना मौझूद होने यह इस्थिति बनेगी 100% पेपर भी आनन फाना में में बना जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि दो तीन प्रेशन तक भी गलत हो सकते हैं और ऐसा भी हो सकता है इस प्रेशन के उत्तर चार है चारो ही ऑप्शन में नहीं है जो तो चार प्रेशन यानि मतलब 140 ही प्रेशन सही है तो आपका 300 में से ना हो करके पेपर 292 का पेपर हो जाएगा अब 292 में से नंबर होंगे काउंट अब बच्चे सोचेंगे एक सर ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि दूसरी सिफ्टों के तो हो सकता उसमें एक गलत आया हो ह उसके तो 300 में से माक्स होंगे हमारे 292 में से होंगे ये तो हमारे साथ अन्या हो जाएगा उसके साथ जिसकी सिफ्ट में ऐसा हुआ तो उसके बराबर करने के लिए होता है नॉर्मलाजीशन क्यों होता है इसी कारण तो होता है तो इन बच्चों के फिर माक्स वैसे भी अग्जाम में चीज़ें अच्छे के लिए ही की जाती है और उसके नेगटिव इंपेक्ट्स भी होते हैं ठीक है वह बात अलग है अब देखिये नौला लगेगा ऐसे तो की सही उत्तर कितने है निर्दारी तंक कितने है और सही प्रिशनों की संख्या क्या है इस तरह से नौ नहीं OMR सीट पर तो बच्चों यह OMR सीट देने वाला हूं और यह मैं किस आधार पर बनाई है मैंने जो इन्होंने कल बोला है उस आधार पर बनवाई है और इसलिए मैं कल भी बने वीडियो में बताया था कि मैं लेकर आ रहा हूं तो बच्चे अब बिहारती का हिंदी में पूरा नाम तो यहां बिहारती की हिंदी में आ जाता है अब इसलिकलत इसलिए यह लेकिन रखना कुकि यह यह बात आई नहीं है उसँлек मार नाे में deze क restriction अब ब्यार्ति का हस्ताक्षन उन्हें हिंदी में ही चाहिए, तो फिर हिंदी में ही करना, ये मत कहना कि किसी में भी कर सकते, अंकित सर्ण ने बोला था, तो क्यूंकि यूपी के बहुत सारे पेपर्स में ऐसा आता है, कि अगर हिंदी में हस्ताक्षन मांगे गए हों, तो वो पांच अंक आया जितने पहां पर कॉलम उतने ही देगा माल लीजे वह आया यह लिख रहा है 56-250 तो मैं यहां पर पहले भर देता हूं बच्चा क्या करता है 56-250 पहले 5 भरने लगेगा फिर 6 भरने लगेगा तो भाई पहले यां भर दो तभी वह गलती के चांस कम रहेंगे ज 56-250 बहार मत निकालना मेरे पास जगे कम है इसलिए मैं ऐसे कर रहा हूं तो अब देखिए भाई सिंटू लगा देना तो जैसे इन में से जहां भी गोला 5 का होगा वही भरना है इस लाइन में 5 के नीचे 5 ही फिल करना है तो यह मैंने 5 फिल कर दिया अब जैसे 6 है तो 6 जहा दो नीचे जो है यहां भर दिया पाच इसके पास भर दिया जीरो कहा है जीरो कई बार नीचे भी होगी कई बार उपर इसका बड़ा confusion हो जाता है भाई देख ले ना इनमें लिखी हुई होती है तो यहां पर जीरो उपर ही लिख रही है तो मैंने उपर भर दी अब यह मेर A भर देना N भर देना नीचे दूसरे कॉलम में K भर देना तो भाई एक एक चीज इसलिए बता रहा हूँ ताकि बहुत सारे बच्चे अंजान होंगे offline paper दिये हुए किसी किसी बच्चे को बहुत दिन हो गए होंगे तो वो और यह OMR मैं इसलिए भी दूँगा 10 तारिक को आपका admit card आ जाएगा इस OMR पे इस बार का Sunday का paper इसी OMR पे करना और सारी entry भनना पूरे exam की feeling ले करके ठीक है तो आपके एक practice भी हो जाएगी क्योंकि admit card होगा या आपके सामने उस पर भरी दोगे तो भाई और 11 तारिक को आपका question होंगे प्रिशन किसमें है paper में तो paper से मिले गाई है यह paper पर लिखा हुआ होता है उसके उपर लिखा आता है प्रिशन पुस्तिका संख्या तो वह यहाँ पर डाल दीजिएगा ठीक है और फिर गोले काले कर दीजिएगा उस तक पुस्तिका series series ऐसे भी हो सकती है ट्रपल वन करके आजाए ऐसी भी हो सकती है तो ABCDEFGH अगर ऐसी आई है तो इनमें से एक ही गोला काला होगा या तो आप P होगी या B होगी या C होगी या D होगी या कुछ होगी जैसे आप एक कॉलम में दो नहीं भर सकते यहां भी क्योंकि दूसरे प्रसुन का एक ही तो उत्तर होगा तो सेम चीज यहां है इसमें बस नीचे को है कि 0 के नीचे एक ही उत्तर है 5 एक ही है अगर उपर इस कॉलम में दो पाँच भरता तो दो करते पड़ते हैं मुझे इसमें ठीक है तो भाई मैं दो थोड़ी भर सकता हूँ एक कॉलम में एक यंग लिखना होता है तो बच्चो ये पूरा मैंने प्रोसिजर आपको बता दिया है हस्ताक्षर देखिए ये तो अभी सेंपल है ऐसा भी हो सकता है कुछ थोड़ी मोड़ी चीज़े और चेंज आ जाए वहाँ तो आप उसको ध्यान पूरवग भर ले ना कक्षिन इरिक्षक के हस्ताक्षर का भी एक कॉलम होता है उसको भर दीजेगा नीचे अगर आपके साइन आ रखे आंसर सीट में नीचे और अमार सीट में नीचे भी होते हैं कही बार साइन तो वहाँ भी कर दीजेगा उसको किसी को मत छोड़ के आना ठीक है और ये हाँ एक चीज यहाँ रह गई है कि आपकी पाली कौन सी है ये तो खुद बोला है उन्होंने कि ये तो आएगी भरने को प्रिथम पाली है दुटिय पाली है अगर प्रिथम है तो प्रिथम पर क्लिक कर दें दुटिय है तो दुटिय भर दें ठीक है क्लियर